हेलो दोस्तों, वेलकम टू द चैनल। जैसे आपको पता है कि हम Mechanical properties of fluids के बारे में डिस्कशन कर रहे हैं और कल हमने numericals के बारे में डिस्कशन किया था, जो फर्स्ट पार्ट था numerical का, and that part was due to work done during expansion of any soap film. अब आज का जो हमारा numerical का टॉपिक है वो है excess pressure और capillary action. अब excess pressure और capillary action के हम ncert के भी numericals देखेंगे और स्टेट board के एग्जामिनेशन के हमारे बुक में जो क्वेश्चंस है वो भी हमें देखने वाले हैं। तो बहुत ही इजी इसके क्वेश्चंस होते हैं। एक बात मैं आपको बता दूं, excess pressure को कभी-कभी गॉज pressure भी कहा जाता है। गॉज pressure, यानी मैं एक बार लिख के देता हूं, गॉज pressure, और इसे उस फॉर्मेट में भी हम क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। तो कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। और दूसरा हमारा फॉर-, हमारा पहला फॉर्मूला है excess pressure inside the liquid drop. हमने इसका एक्सप्रेशन निकाला था और फॉर्मूला हमारे क्या मिला था, P I minus P O is equals to क्या मिला था, टू टी अपॉन आर, याद है आपको। और अगर liquid ड्रॉप के बजाय हमारे पास liquid बबल है, liquid बबल अगर है तो liquid बबल में क्या हो जाएगा बेटा, दो सरफेसेस हो जाएंगे, एक है इनसाइड सरफेस, एक है आउटसाइड सरफेस। और सरफेस दो होने की वजह से हम टू टी अपॉन आर को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, और मल्टीप्लीकेशन में क्या मिल जाएगा हमें, four T upon R, where T is considered to be the surface tension and R is considered to radius of drop और रेडियस ऑफ बबल। आगे आपको समझ में, ये था हमारा excess pressure. ज्यादा इसके दो हमारे पास numerical है, एक उसमें एक उसमें का ज्यादा टफ numerical है, मैं आपको बताऊंगा, थोड़ा सा उसको टिल्ट करना पड़ता है, आसानी से हो जाएगा। और फिर आता है राइज और fall of liquid inside the capillarity. हाँ, इसके सबसे इंपॉर्टेंट हमारे पास numerical आएंगे। इस यहाँ पे बहुत ज्यादा आपको ध्यान रखना है। मैं आखिरी के जो दो, दो numerical लेने वाला हूं, हमारे लिए कंफर्म तीन मार्क के numerical होते हैं जो हमेशा एग्जाम में आते हैं। हमेशा capillary action का numerical हमेशा एग्जाम में देखा गया है दोस्तों, और सब तरह के एग्जाम में इसका इंपॉर्टेंस ज्यादा है, क्योंकि इसमें टू टी कॉस थीटा, कभी-कभी टेंशन पूछ लिया जाता है तो हमें पूरा फॉर्मूला शिफ्ट करना पड़ता है, और surface tension का फॉर्मूला क्या बन जाता है, H rho R G upon two cos theta. तो फॉर्मूला भी हमें चेंज करना पड़ता है। तो इस तरीके से हम पूरे स्ट्रक्चर को आज समझ लेंगे। numericals बहुत ही आसानी से होते जाते रहते हैं, तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए, मेरे साथ में रहिए, मैं आपको बहुत ही शांति से ये सब स्ट्रक्चर क्या कर दूंगा, पढ़ा दूंगा। चलिए पहले numerical, numerical की तरफ बढ़ते हैं और होमवर्क भेजते रहिए दोस्तों। आप अगर करते रहेंगे तो आपका उसमें बहुत ही ज्यादा फायदा है, वो आपको समझ में आ रहा है। तो आप पहले numerical की तरफ बढ़ते हैं। चलिए pressure inside the liquid drop वाला numerical है, तो चलिए पहले numerical से स्टार्ट करते हैं। क्या दिया है देखिए, and a water drop A water drop of radius 0.2 millimeter is situated in a medium. Calculate excess pressure. Surface tension of water हमें दे दिया गया है। अब हम क्या करना है, छोटा सा numerical है, इजीली सॉल्व हो जाएगा। क्या दिया है देखिए, रेडियस ऑफ वाटर ड्रॉप है 0.2 मिलीमीटर। अब 0.2 मिलीमीटर को सबसे पहले कैसे कन्वर्ट करेंगे, 0.2 into ten raise to power minus three क्या बन जाएगा, मीटर बन जाएगा। और इसे हमें प्रॉपरली कन्वर्ट अगर करना है तो कितना मिलेगा, 2 into ten raise to power क्या है, माइनस फोर, यूनिट बन गया मीटर। अब हमें excess pressure निकालना है, हम इसे डेल्टा पी कर देंगे, delta P is equals to question mark, और क्या दिया है, ड्रॉप दिए हैं, तो ड्रॉप के लिए फॉर्मूला भी हमारा कितना लगेगा, delta P is equals to two T upon क्या मिलेगा, आर मिलेगा। अब क्या, क्या चाहिए यहाँ पे, surface tension की वैल्यू चाहिए, तो surface tension is equals to seven point two into ten raise to power minus two, unit क्या बन गया, न्यूटन पर मीटर। अब सिर्फ क्या करना है बेटा, हमें सब्सटीट्यूट करना है और आंसर निकल जाएगा। अब delta P that is excess pressure is equals to delta P is equals to two multiplied by seven point two into ten raise to power minus two upon R two into ten raise to power minus four. Numerical तो कुछ बचा ही नहीं है, टू टू क्या हो गए, कैंसिल हो गए, तो क्या मिला, delta P is equals to seven point two into ten raise to two two cancel हो गए ना, ten raise to power minus two into ten raise to power क्या हो जाएगा, प्लस फोर हो जाएगा। तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगा, delta P is equals to seven point two into ten raise to power two, और यूनिट क्या है pressure का, पास्कल है, पास्कल नहीं तो क्या हम लिख सकते हैं, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, हम कुछ भी लिख सकते हैं। तो हम क्या लिखेंगे, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर लिखेंगे, क्योंकि वी कैन, हम यहाँ पे in terms of force calculation कर रहे हैं। तो आपको समझ में आ गया numerical क्या है। तो pressure एक्सेस कितना है, ये numerical textbook में का numerical है, एग्जाम में आ भी गया है, तो बहुत इजी क्वेश्चंस भी एग्जाम में आते हैं, तो इस टाइप का इजी क्वेश्चन भी एग्जाम में आ सकता है। आपको समझ में आ गया। अगर यहाँ पे बबल होता, for bubble of same radius अगर हमने निकाला, for bubble of same radius क्या फॉर्मूला बनेगा, delta P is equals to क्या हो जाएगा, फोर टी अपॉन आर। क्यों फोर टी अपॉन आर, क्योंकि बबल को सरफेसेस कितने हैं, दो है। आगे बेटा समझ में। तो ये बहुत ही इजी numerical था। अब थोड़ा ऐसा numerical सॉल्व करते हैं जो हमारे textbook में नहीं है, बट ncert के textbook में वो numerical प्रेजेंट है, और मुझे वो numerical आपका लेना है और करवाना है ताकि हम उसके लिए भी थोड़े से तैयार हो जाए। तो उसके लिए देखते हैं दोस्तों, ये आपको समझ में आ गया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए numerical अच्छा numerical है, इसको हम समझ, समझने की कोशिश करेंगे। क्या दिया है देखिए, what is the pressure inside the liquid drop of mercury of radius 3 millimetre, R is equals to 3 millimetre, यानी क्या बन गया 3 into ten raise to power minus three बन गया क्या metre at room temperature. Surface tension at 20 degree Celsius is T is equals to 4.65 into ten raise to power minus one newton per metre. हमें निकालना है pressure निकालना है, pressure इनसाइड द बबल और liquid ड्रॉप कह सकते हैं हम। तो हमें कैसे निकाल सकते हैं? तो इनसाइड द ड्रॉप का अगर pressure निकालना है तो बेटा हम क्या है, P I that is pressure on inside is equals to क्या ले लेंगे हम, क्वेश्चन मार्क। और एक चीज हमें पता होनी चाहिए कि अगर आउटसाइड pressure हमें दिया नहीं है, वैसे उस numerical में दिया है उन्होंने लेकिन मैंने वहां पे लिया नहीं, लेकिन पीओ हम क्या ले सकते हैं, एटमॉस्फेरिक pressure. पीओ क्या दिया है, एटमॉस्फेरिक pressure, और जिसकी वैल्यू होती है वन एटमॉस्फेयर, और वन एटमॉस्फेयर की वैल्यू कितनी होती है, one point zero one into ten raise to power five newton per metre square. ये वैल्यू numerical में दी हुई है लेकिन मैंने यहां पे लिखी नहीं क्योंकि हमें इसे याद करना है, ये बात आप समझ लीजिए। तो हमारे पास पीओ है, हमारे पास surface tension है, हमारे पास आर है, हमें पीआई निकालना है। क्या फॉर्मूला बनेगा, P I minus PO is equals to two T upon R. और पीआई निकालने के लिए P I is equals to PO plus two T upon R. अब समझ में आ रहा है आपको पीओ क्यों एटमॉस्फेरिक pressure हो गया, हमें टेम्परेचर क्यों दिया है, हमें कंफ्यूज करने के लिए। हमें क्या दिया है, टेम्परेचर दिया है, बाकी टेम्परेचर का हमें काम नहीं है। अगर टेम्परेचर का काम नहीं है तो हमें क्या पता चल रहा है कि बाहर, समझ लीजिए ये ड्रॉप है, इस ड्रॉप के बाहर एटमॉस्फेयर है, तो एटमॉस्फेरिक pressure कैसा हो गया, आउटसाइड pressure हो गया। हमें क्या निकालना है, इनसाइड pressure. क्या करेगा, इसे एक्सपांड करने के लिए। आ रहा है आपको समझ में? तो हम क्या करेंगे, सिर्फ अब सब्स्टिट्यूशन करेंगे और सब्स्टिट्यूशन से हमारा आंसर मिल सकता है हमें। क्या है, P I is equals to PO की वैल्यू क्या बन गई, पीओ की वैल्यू बन गई आपकी one point zero one, one point zero one five भी लिख सकते हैं आप, कभी one into ten raise to five भी लिख सकते हैं, दैट इज योर चॉइस। इस numerical में ये वैल्यू दी हुई थी, वैसे दी हुई रहेगी लेकिन हमें भी पता रहना चाहिए, देयरफॉर मैंने यहाँ पे नीचे लिखी into ten raise to power five plus two into surface tension की वैल्यू कितनी है, four point six five into ten raise to power minus one upon R कितना है, three into ten raise to power minus three. अब इसे पहले सॉल्व करेंगे, पहले डिवीजन सॉल्व होगा, तो P I is equals to one point zero one into ten raise to power five plus, अब हमें इसे क्या करना है, सॉल्व करना है। तो सबसे पहले मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं, नहीं तो पहले मेरे, मेरे ख्याल से ये डिवीजन हो जाएगा। तो two multiplied by three one jar three, one point कितना हो जाएगा, five jar fifteen, one point five five into ten raise to power minus one into ten raise to power क्या हो जाएगा, प्लस थ्री। थ्री से डिवाइड कर लिया, हमें क्या मिला, P I is equals to one point zero one into ten raise to power five plus two into one point five five कर लेते हैं, कितना मिल गया, zero one one three point one into ten raise to power कितना हो गया, टेन रेस टू पावर कितना मिल गया? टू मिल गया। बेटा कैलकुलेशन समझ रहे हैं मैंने क्या किया था? टू टी अपॉन आर का कैलकुलेशन करने के लिए फोर पॉइंट सिक्स फाइव को मैंने किससे डिवाइड किया? थ्री से। आंसर कितना मिला? One point five five. Minus three numerator हो गए, क्या हुआ? प्लस, प्लस थ्री, यहाँ हो गया ten raise to power two. अब बेटा देखिए one point zero one into ten raise to power five plus, ये एडिशन नहीं हो सकता, हमें यहाँ पे भी ten raise to power five ही चाहिए, ये आप समझ लीजिए। हमें कितना नंबर चाहिए? Ten raise to power five, यानी हमें क्या करनी पड़ेगी? पावर इंक्रीज करनी पड़ेगी। तो डेसिमल क्या होगा हमारा? शिफ्ट होगा, और हमारा यहाँ पे नंबर कैसा बनेगा? Zero point zero zero three one into ten raise to power five. दोनों नंबर कैसे हो गए अब? सेम। अब ten raise to power five क्या निकलेंगे? कॉमन। और अब हम सीधी सीधी एडिशन कर सकते हैं, और सीधी सीधी एडिशन करके हमें आंसर कितना मिलेगा? One point zero one three one into ten raise to power five. Unit क्या हो गया हमारा? पास्कल और न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। आ रहा है आपको समझ में कि हमने कैलकुलेशन करना भी कितना इंपॉर्टेंट चीज होता है कि जब हमें आंसर पता चलेगा, क्योंकि क्या हो जाएगा अगर आपको कैलकुलेशन आता है और हम फॉर्मूला की मेहनत लेके यहाँ तक पहुँचे हैं, तो अगर कैलकुलेशन का मार्क जाएगा तो बड़ा बहुत बुरा लगेगा, लगेगा ही नहीं। और इससे और numerical तो आपको आ ही नहीं सकता है। आपको बस यहाँ पे ये समझ, समझ लेना था कि पीओ कौन सा pressure है, आउटसाइड pressure है, और आउटसाइड pressure कितना है वहाँ पे, एटमॉस्फेरिक pressure के इक्वल हमें मिल गया था। आ गया बेटा समझ में? तो numerical एक बार फिर से पढ़ के एक, एक मिनट पे आप क्या करेंगे, रैपिडली कंप्लीट कर देंगे। What is the pressure inside the drop of mercury of radius three millimetre at room temperature, surface tension at twenty degrees is that is given. अब टेम्परेचर हमें सिर्फ कंफ्यूज करने के लिए दिया है, तो हम क्या कंसीडर कर लेंगे, अगर ये ड्रॉप हमारा है तो उस ड्रॉप के आउटसाइड कौन सा pressure है, पीओ। पीओ यानी कौन सा pressure कहेंगे, एटमॉस्फेरिक pressure. अगर पीओ की कोई वैल्यू दी होती तो उसे हम सब्स्टिट्यूट करते, लेकिन उन्होंने दी नहीं, इसलिए हमने क्या कंसीडर कर लिया, एटमॉस्फेरिक pressure कंसीडर कर लिया। तो एटमॉस्फेरिक pressure and one point zero one into ten raise to power five, ये हमारा कौन सा pressure था, आउटसाइड pressure था। पीआई हम इनसाइड pressure निकालने के लिए इजी हमने क्या कर लिया, कैलकुलेशन कर ली। समझ में आ गया आपको? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आसान था कि numerical, तो कमेंट सेक्शन में लिखते रहिए और हम आगे बढ़ते रहेंगे। पूछ दूं फिर हम अगले numerical की तरफ बढ़ते हैं। तो अब हम हाइट के numericals की तरफ चलेंगे कि हाइट के numericals कैसे सॉल्व होंगे। तो उसकी तरफ चलते हैं। ये numericals आपको समझ में आ गए होंगे। textbook में हमारे लिए एक ही numerical था, मैंने इसलिए एनसीईआरटी का एक उठाया था कि हमें उसका भी थोड़ा आइडिया आ जाएगा। तो हम, मैं इसको अब पोस्ट देता हूं आपके स्क्रीन को।
चलो कहाँ कहाँ पे बारिश आ रही है वो लिख के भेजिए एक बार, है कि नहीं? तब तक मैं इसे पूछ लेता हूँ, बुल्ढाना में तो बारिश नहीं चालू है। तो अगले numerical की तरफ बढ़ते हैं। चलिए बढ़ते हैं numerical की तरफ। एक बार मैं फिर से आपको बता दूं दोस्तों कि कोविड पेंडेमिक की वजह से आपका जो सिलेबस है वो रिड्यूस हुआ है, इसलिए numericals भी क्या हो गए हैं, रिड्यूस हो चुके हैं। अब आप एक बात समझ लीजिए, आपको textbook के बाहर का numerical करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि पेपर सेटिंग में भी मेरे ख्याल से सब के सब numericals textbook में की ही आएंगे, क्योंकि सबको पता है कि students are not having access to different teachers nowadays. तो textbook के बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा, ये आप समझ ही लीजिए। इसलिए हम इन जो मैं numericals आपको बता रहा हूं ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इस, इस टाइम में, यानी ये numerical हमारे textbook में का numerical है, तो आपको इसी पे फोकस करना है, ये आप समझ लीजिए। इसी पे ज्यादा से ज्यादा क्या हो जाएगा, नंबर बदलेगा कोई, बाकी कुछ नहीं होगा। समझ में आ रहा है आपको? तो देखिए क्या दिया है, calculate rise of water in a clean glass tube, यानी हाइट, rise in height हमें निकालना है। H is equals to क्या हो गया, question mark. Calculate rise of water in a clean glass tube of radius r is equals to कितना है, 0.1 मिलीमीटर। इसको कन्वर्ट करते हैं, 0.1 into ten raise to power minus three क्या बन गया, मीटर, यानी 1 into ten raise to power minus four क्या बन गया, मीटर। ये हो गई radius. When it is immersed in water of surface tension, T भी दे दिया है, T is equals to 7, बस 7 ही दिया है, 7 into ten raise to power minus two कितना newton per metre, and angle of contact that is theta is equals to कितना है, 0। डेंसिटी यानी रो 1000 केजी पर मीटर क्यूब, यानी ऐसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं ten raise to power 3 KG पर मीटर क्यूब, और जी की भी वैल्यू दे दी है कितनी है, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। आ गया, तो सीधा फॉर्मूला लगेगा और आंसर निकलेगा बेटा। एच हमारा फॉर्मूला rise in height कितना है, two T cos theta upon rho R G. एक मार्क यहां पे मिलेगा जब हम फॉर्मूला ध्यान से लिखेंगे। तो इसे सब्स्टिट्यूट करके आंसर निकालने के हमें दो मार्क आगे मिलेंगे। तो h is equals to two multiplied by seven into ten raise to power minus two into cos angle of contact theta कितना है, 0 upon ten raise to power 3 कितनी होगी, रो हो गई, मल्टीप्लाइड बाय आर कितना है, ten raise to power minus four into क्या है, 9.8। अब सबसे पहले जो वैल्यू आपको पता है वो लिखनी चाहिए। कॉस 0 की वैल्यू कितना है, 1 है, कॉस 0 का वैल्यू मिल गया 1, तो हम इसे लिखेंगे 7 multiplied by 2 that is 14 into ten raise to power minus two into 1 upon 9.8 as it is लिखेंगे, multiplied by ten raise to power 3 minus 4 minus 1।
बन गया। तो टेन रेस टू पावर कितना मिल गया, माइनस वन। तो h is equals to fourteen upon nine point eight into ten raise to power minus two into ten raise to power plus one, minus two plus one minus one, that is h is equals to fourteen upon nine point eight into ten raise to power कितना बन गया, minus one. Fourteen upon nine point eight अगर हम सॉल्व करने बैठेंगे तो h is equals to कितना मिलेगा हमें, zero point one four three. और हम इसे अगर अच्छे से तुमने सॉल्व किया तो one point four three into ten raise to power कितना बन गया, माइनस वन मिल गया। यानी हमारा आंसर कितना है, zero point one four three, unit क्या आएगा हमारा, मीटर। ये हो गई आपकी rise in height. तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है क्योंकि ये textbook का क्वेश्चन है और आसान भी क्वेश्चन है। तीन मार्क के लिए अगर rise in height का क्वेश्चन आएगा तो यही आएगा, इससे अलावा दूसरा कोई आ भी नहीं सकता है। अगर यहाँ पे हाइट के इक्वेशंस को हम अगर निकालने को बैठेंगे तो हम टेंशन के, टेंशन का भी numerical एक निकाल सकते हैं। लेकिन आपको ये समझ में आ गया बेटा कि क्या है। तो क्या दिया था हमें, एच डी, एच निकालना था, आर दिया था, टी दिया था, थीटा दिया था, रो दिया था, जी दिया। सिर्फ फॉर्मूला में हमने क्या किया, सब्स्टिट्यूट किया और आगे हम बढ़ गए। तो कैलकुलेट कर सक-, कर सकते हैं आप। मैं आपको एक numerical और लूंगा और उसके बाद में दो एक numerical होमवर्क भी दूंगा ताकि आप इजीली उसको घर पे भी प्रैक्टिस कर सकें। तो एक numerical पढ़ लेते हैं और चलिए ये एक numerical देखते हैं। ये ncert का numerical है। ये numerical एज एन एमसीक्यू भी आ सकता है बेटा, ये बहुत अच्छा numerical है। देखिए क्या दिया है हमें, हमारा पेन थोड़ा सा गड़बड़ कर रहा है आज। तो water rises up to height of 3.2 centimetre in a glass capillary tube, यानी एच दिया है 3.2, क्या बन गया हमारा, सेंटीमीटर बन गया। सेंटीमीटर में ही रख देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि न्यूमेरिकली वैसा है, कोई टेंशन नहीं आएगा। तो height of seven three point two centimetre in glass capillary tube, कोई कंफ्यूजन अगर हो रहा होगा तो 3.2 into ten raise to power minus two, चलिए कर भी लेते हैं, कोई टेंशन नहीं। Find height to which same water will rise in another glass capillary tube, यानी सेम वाटर सिर्फ capillary क्या कर दी, बदल दी, और वो capillary कैसी है जिसका area having half area of cross section, यानी पहले एरिया, पहले capillary का एरिया अगर ए वन होगा तो ए टू कितना है, हाफ ऑफ ए वन है। और हमें क्या निकालना है, ये एच वन हो गई और हमें बनाना है H two is equals to क्या है, क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन समझ में आ गया। पहली capillary थी जिसमें वाटर राइज हो रहा था 3.2 सेंटीमीटर तक, और 3.2 सेंटीमीटर तक वाटर राइज होने के बाद में हमने दूसरी capillary ली, ऐसी capillary जिसका एरिया कैसा है, हाफ ऑफ इनिशियल capillary है, A two is equals to half of A one. तो एच टू हमें अब वहां पे कितना राइज होगा वो हमें देखना है। अब उसके लिए सबसे पहले हम फॉर्मूला लिखेंगे H is equals to two T cos theta upon rho R G. ये तो कुछ भी नहीं दिया है, तो इसके लिए हम लिखेंगे H is inversely proportional to R, बस हमें इतना लिखना है। और हम क्या लिख सकते हैं, H one upon H two is equals to R two upon क्या हो जाएगा हमारा आर वन।
ये फॉर्मूला है, बन गया फॉर्मूला आपका। या फिर हम क्या लिख सकते हैं, H two is equals to R one upon R two multiplied by क्या बन गया, एच वन बन गया। ये भी फॉर्मूला आपका बन गया है। तो हम क्या करेंगे इजीली अब ये सब्स्टिट्यूट करने के लिए आर हमें हमारे पास क्या है, आर वन भी नहीं है और आर टू भी नहीं है, तो हम क्या करेंगे इजीली सब्स्टिट्यूट करने के लिए फॉर्मूला से ही उठाएंगे A two is equals to A one upon two. A two क्या बनेगा, pi R square, area of cross section है ना, pi R two square is equals to pi R one square divided by क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। A one pi R one square, area of cross section, pi pi क्या हो गया cancel, R two square is equals to R one square divided by क्या हो गया, टू हो गया, taking square root two both sides, यानी क्या बनेगा हमारा R two is equals to R one upon क्या बन गया, रूट टू। आ गया आपको समझ में? यानी अब हमने क्या कर लिया, सिर्फ आर टू की वैल्यू निकाल ली। आर टू की वैल्यू कितनी है, R one by root two. यानी यहां पे जब सब्स्टिट्यूशन होगा यानी R one upon R one by root two, तो ये सब्स्टिट्यूशन तो आसानी से हो जाएगा। यानी इसको यहाँ पे बस क्या करेंगे, सब्स्टिट्यूट कर लेंगे, लाल पेन से लिखेंगे। अब आपको आ गया समझ में क्या कर लिया है। तो formula H two is equals to क्या लिख रहे हैं हम, R one upon R two multiplied by क्या है, एच वन है। तो H two is equals to R one upon R two की वैल्यू कितनी है, R one upon root two multiplied by H one कितना है, three point two into ten raise to power कितना है, minus two. R one R one क्या हो गया, cancel, H two is equals to three point two into root two into ten raise to power minus two, ये तो ऊपर चला गया ना, हो गया। तो कैलकुलेट तो हम इजीली कर सकते हैं। कैलकुलेशन कितना आ गया, फोर पॉइंट, मल्टीप्लीकेशन करते आएगा four point five two five into ten raise to power minus two, unit क्या आएगा बेटा हमारा, मीटर आएगा। ये आ गया हमारा एच टू। कैलकुलेशन कैसे किया समझ में आ गया आपको? कंडीशन सिर्फ क्या थी हमें पकड़ने के लिए, that area of another capillary is half of initial capillary. बस इसको उठा के हमने क्या कर दिया, numerical बना दिया। और इस कंडीशन से ऐसे टाइप के आपको numerical आ सकते हैं। फिर अभी ये तो ncert का numerical था, आपको इसको सॉल्व कर सकते हैं। समझ में आ गया बेटा आपको कि एक होमवर्क देता हूं, एक होमवर्क दूंगा और खत्म करेंगे। होमवर्क आपको लिख के भेजना है मुझे, सॉल्व करके भेजना है। आसान दूंगा, ज्यादा कुछ टफ नहीं दूंगा, और आपको जैसे सॉल्व कर लेंगे, बस आपको कॉस थीटा देखना पड़ेगा शांति से। अच्छा दोस्तों, तो होमवर्क देते हैं, ये numericals आपको लिखना पड़ेगा। तो होमवर्क के लिए numerical देखिए बेटा, capillary tube of radius 0.5 millimetre, R is equals to कितना है 0.5 मिलीमीटर, इसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे। Vertically in a liquid of surface tension, tension दिया है आपको 0.04 न्यूटन पर मीटर, इसे क्या लिख सकते हैं 4 into ten raise to power minus two newton per metre, इसको मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा आर को। डेंसिटी दी है, डेंसिटी इज इक्वल्स टू कितना है 800 केजी पर मीटर क्यूब, ऐसे ही रख सकते हैं। Calculate rise in height, S is equals to question mark, angle of contact कितना दिया है 10 डिग्री। हाँ, अब फॉर्मूला क्या है? H is equals to two T cos theta upon rho R G. क्या क्या है? टेंशन है, रो है, आर है, जी 9.8 और कॉस थीटा यानी क्या लिखना है? कॉस 10। इसकी वैल्यू देखना पड़ेगी हमें किसमें? लॉग टेबल में, और इसका हमारा आंसर एच का वैल्यू हमारे पास आ जाएगा। वैल्यू बोल दूं, वैल्यू बोल दूं तो वैल्यू अगर बोलना है तो अप्रोक्सीमेटली 2.01 into ten raise to power minus two क्या आएगा? मीटर आएगा। अप्रोक्सीमेटली 2 मीटर कह सकते, 2 into ten raise to power minus two क्या होगा? मीटर होगा। तो ये आपका आंसर आना चाहिए, आएगा आंसर। अगर आप शांति से करोगे तो आंसर जरूर आएगा। बेटा आंसर लिखिए, मुझे भेजिए और पढ़ते रहिए, मैं पढ़ाता रहूंगा। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और सबको बोलिए कि पढ़ते रहिए, पढ़ना बहुत फायदे का बात है। Thank you.